सौरव गांगुली ने दिए हैं नई पारी के संकेत। तो ट्वीट के जरिए एक खास संदेश उन्होंने जारी करके अपने फैंस का समर्थन मांगा है और कहा है कि वो आज एक नई शुरुआत करने जा रहे हैं। अब ये शुरुआत क्या है आ, ये तो उन्होंने नहीं बताया, लेकिन कयास लग रहे हैं कि क्या वो सियासत में कदम रख सकते हैं। हमारे साथ हमारे सहयोगी अखिलेश शर्मा मौजूद हैं। अखिलेश, तस्वीरें जो हम दिखा रहे हैं वो हाल की दिखा रहे हैं, किस तरह से केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह उनके घर गए थे, उनके घर में भोजन किया था और सौरभ गांगुली ऐसी शख्सियत है, जब वो बीमार पड़े थे तो ममता बनर्जी भी पहुंची थी, तो एक तरह से संदेश ये मिलता मिल रहा था कि तमाम जो खेमे टीएमसी और बीजेपी उनको अपनी ओर खींचना चाह रहे हैं। लेकिन जो उनका आज का ट्वीट है वो अपने आप पे काफी अहम हो जाता है। कैसे देख रहे हैं आप उनके ट्वीट को?
देखिए, दो तीन बातें शुरुआत में स्पष्ट कर दें कि कई जगह पर यह चलाया जा रहा है कि सौरभ गांगुली ने बीसीसीआई के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है, वो अपनी कोई नई पारी शुरू करने से पहले इस्तीफा दे चुके हैं। लेकिन अभी बीसीसीआई के जो सचिव हैं जय शाह, उनका कोट आया है, उन्होंने स्पष्ट तौर पर कहा है कि सौरभ गांगुली ने बीसीसीआई अध्यक्ष पद से इस्तीफा नहीं दिया है। तो यानी जो ये जोड़ करके चला जा रहा था कि वो बीसीसीआई के अध्यक्ष पद छोड़ करके कोई दूसरा कदम उठा सकते हैं, तो ऐसा अभी तक नहीं है, क्योंकि इस बात को बीसीसीआई ने डिनाई कर दिया है कि उन्होंने बीसीसीआई अध्यक्ष पद से इस्तीफा नहीं दिया है। दूसरी बात अब जो आ रही है कि क्या वो राजनीति में आ सकते हैं, एक खबर जरूर कोलकाता से आई है हमारे कुछ वरिष्ठ सहयोगियों के पास कि वो आ, सरकार उनको राज्यसभा में मनोनीत कर सकती है। आपको बता दूं कि राष्ट्रपति की ओर से जो कोटा होता है मनोनयन का, बारह सांसदों का होता है, अभी पांच पद ही उसमें भरे गए, सात पद खाली हैं जो अलग अलग सांसद थे वो रिटायर हुए हैं। तो इस तरह से सात जगह भी हैं जहां पर कि मनोनयन हो सकता है। तो क्या सौरभ गांगुली को मनोनयन के जरिए राज्यसभा में लाया जाएगा, ये भी एक हो सकता है, ये भी कयास ही है क्योंकि अभी तक इस बारे में कोई पुष्टि नहीं हो सकी है। तीसरी बात जो कही जा रही है कि क्या वो राजनीति में आ सकते हैं, क्योंकि ट्वीट में वो ये कह रहे हैं कि का एक अर्थ ये लिया जा रहा है कि शायद वो राजनीति में सक्रिय होना चाहें, लेकिन आप जानती हैं कि बार बार बीजेपी की ओर से उन्हें अपने पाले में लाने की कोशिश पश्चिम बंगाल में की गई है। जिस बात का निधि आप भी जिक्र कर रही थी कि जब वो अस्पताल में भर्ती हुए थे तो ममता बनर्जी उनसे मिलने गई थी, और अब भी ये हुआ कि छः तारीख को जब पिछले महीने गृह मंत्री अमित शाह गए कोलकाता, तो एक घंटे वो सौरभ गांगुली के घर पर रहे, डिनर किया, उनके परिवार के सदस्य उसमें मौजूद थे, साथ साथ बीजेपी के भी, के भी कई नेता जिसमें कि स्वपन दास गुप्ता, अमित मालवीय उस डिनर में मौजूद थे। उसके बाद भी यही कयास चला कि शायद बीजेपी सौरभ गांगुली को अपने पाले में लाना चाहती है, लेकिन उसके अगले ही दिन गांगुली की मुलाकात ममता बनर्जी से एक कार्यक्रम में हो गई। तो ये जहां तक गांगुली का प्रश्न है वो बड़ा ही संतुलन बना करके चलते हैं पश्चिम बंगाल की राजनीति में, लेकिन बीजेपी जरूर शुरू से चाहती है कि गांगुली उनके पाले में आए। और अब तक की पिछले एक साल में जब से बीजेपी चुनाव हारी है पश्चिम बंगाल में, एक के बाद एक जिस तरह से पार्टी के सांसद, नेता, मंत्री, विधायक बीजेपी छोड़ के वापस टीएमसी में जा रहे हैं, उससे बीजेपी में चिंता जरूर है। तो शायद बीजेपी अपना पश्चिम बंगाल में घर बचाना चाहती है, इसलिए भी ये कयास लग रहा है कि क्या सौरभ गांगुली राजनीति में आ सकते हैं। लेकिन अभी ये भविष्य के गर्भ में ये सारी बातें छिपी हैं, क्योंकि खुद सौरभ गांगुली ने ट्वीट में ज्यादा कुछ नहीं कहा है।
बिल्कुल अखिलेश, और वाकई में बहुत दिलचस्प खबर है जो ये आज आई है, क्योंकि क्रिकेट से बहुत लगाव है देश भर को और क्या करेंगे बीसीसीआई अध्यक्ष ये अपने आप में काफ़ी अहम हो जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया इस जानकारी के लिए।